रेजिस्टेंस के पास आके कंसोलिडेट करता है एंड उसके बाद अगर breakout देता है तो आपको अप साइड में बड़े मूव्स देखने को मिलते हैं। Same goes with the down side. अगर प्राइस सपोर्ट पर आके कंसोलिडेट करता है तो आपको तीन तरह के कैंडलस्टिक पैटर्न पर ध्यान देना चाहिए। पहला हो गया डोजी और हैमर, दूसरा हो गया मॉर्निंग स्टार और थर्ड हो गया bullish engulfing, because this pattern work really well at support. Hi everyone, इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे F&O stock के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर हमें लास्ट वीक के काफ़ी बेहतरीन breakout देखने को मिला है और अगर स्टॉक breakout के डायरेक्शन में अगर मूवमेंट को कंटिन्यू करता है तो हमें आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। बात करते हैं स्टॉक की। पहला स्टॉक है पास टेक महिंद्रा का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रीजन को फाइंड आउट करेंगे कि हमने इस स्टॉक को क्यों सिलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा और क्या हमारे पॉसिबल टारगेट हो सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो यहाँ पर मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है वीकली का। तो आइए सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट कर लेते हैं और एक सिंपल सा रेक्टेंगल। और आप यहाँ पर नोटिस करें कि ये जो स्टॉक था काफ़ी लंबे समय से एक छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा था और इस रेंज को हम लोग कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न कहते हैं। एंड लास्ट वीक में हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का है आइदर कंसोलिडेशन जोन और बॉक्स पैटर्न का breakout. अब हम लोग यहाँ पर एक सिंपल सा हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ कर देंगे और आप यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं कि ये जो 1665 का जो लेवल है ये हमें लास्ट टाइम जनवरी 22 में देखने को मिला था and almost two and half years के बाद हमें इसका एक breakout होते हुए दिख रहा है। तो इसे हम लोग कहते हैं मल्टी ईयर का breakout. अगर कोई भी breakout अगर एक साल के अगर बाद होता है तो उसे हम लोग कहते हैं मल्टी ईयर का breakout. और जैसा कि मैंने अभी रिसेंटली एक वीडियो अपलोड किया था एंड मैंने आपको वहाँ पर बताया था कि जो अभी जो ओवरऑल जो मार्केट है वो डाउन है और स्टॉक जो है वो ऊपर जा रहा है, तो दोनों एक दूसरे के अपोजिट है। तो ऐसे केसेस में हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा कंजर्वेटिव अप्रोच अपनाते हैं। फॉर एग्जांपल let's say कि मार्केट भी ऊपर जा रहा है और स्टॉक भी ऊपर जा रहा है, तो यहाँ पर आप एग्रेसिव अप्रोच अपना सकते हैं और हो सकता है कि इस केस में जो मेरा पर ट्रेड जो रिस्क हो वो हो सकता है 2500 हो, लेकिन इस तरह के मार्केट में मैं क्या करूंगा, मैं अपने रिस्क को कम कर दूंगा। हो सकता है 1000 और इवन लेस देन that. तो रिस्क हमेशा से आपके कंट्रोल में होता है, कब आपको एग्रेसिव खेलना है कब कंजर्वेटिव खेलना है ये आपको डिसाइड करना होगा। हमेशा अगर आप एग्रेसिव खेलेंगे और मार्केट के अगर अगेंस्ट जाएंगे तो प्रॉफिट नहीं बनेंगे। You need to understand कि आप लंबे समय तक मार्केट में सर्वाइव करने आए हैं, ना कि 10,000 का लाख रुपए पर डे बनाने हैं, जैसे कि आप देखते हैं डेली हीरो जीरो में। तो बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 1715 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। हमारा स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है 1645 रुपीज ऑन क्लोजिंग बेसिस। हमारा फर्स्ट टारगेट है 1815 का, सेकेंड टारगेट है 1835 का एंड इसके बाद ये जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई की तरफ चला जाएगा। अब आइए डिस्कस करते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है एक्सिस बैंक का, प्राइवेट बैंक का एक स्टॉक। तो प्राइवेट बैंक में बेसिकली तीन या चार बैंक ही आते हैं, एच डी एफ सी हो गया, एक्सिस हो गया, आई सी आई सी हो गया और कोटक बैंक हो गया। तो इन चारों का काफ़ी ज़्यादा वेटेज है निफ्टी प्राइवेट बैंक इंडेक्स में। बात करते हैं कि आज हमने इसको क्यों सिलेक्ट किया है। याद रखिएगा, आप स्टॉक को सिलेक्ट कर रहे हैं ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट के लिए तो आपके स्टॉक सिलेक्शन का जो रीजन होना चाहिए वो बिल्कुल ही क्लियर होना चाहिए, तभी आप लॉन्ग रन में सर्वाइव कर पाएंगे। तो आप यहाँ पर नोटिस करें प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ जाता है, इसको टच करता है down side move, again price इसके पास जाता है डाउन साइड मूव, यहाँ पर प्राइस इसके पास आता है कंसोलिडेट breakout अप साइड में काफ़ी बेहतरीन मूव। जैसा कि मैंने आपको हमेशा बताया कि जब भी प्राइस रेजिस्टेंस के पास आके कंसोलिडेट करता है एंड उसके बाद अगर breakout देता है तो आपको अप साइड में बड़े मूव्स देखने को मिलते हैं। Same goes with the down side. अगर प्राइस सपोर्ट पर आके कंसोलिडेट करता है एंड उसके बाद अगर ब्रेकडाउन देता है तो आपको डाउन साइड में काफ़ी बड़े मूव देखने को मिलते हैं। अगेन प्राइस इसको टच करता है, इसके पास आता है, सपोर्ट लेता है, अप साइड में काफ़ी अच्छा मूव। और लास्ट वीक भी हमें सेम लेवल से एक रिवर्सल देखने को मिल रहा है। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का है वो है सपोर्ट से रिवर्सल। अगर आप इन दोनों अगर कैंडल को कंबाइन कर देंगे तो इसने कैंडलस्टिक पैटर्न बना रखा है जिसे हम लोग कहते हैं बुलिश इंगल्फिन। तो जैसे ही मैंने कैंडलस्टिक पैटर्न का नाम लिया तो सबसे पहला सवाल यह आना चाहिए कि ये जो कैंडलस्टिक पैटर्न है ये सबसे अच्छा काम कहाँ पर करता है। I mean to से बुलिश इंगल्फिन सबसे अच्छा काम कहाँ पर करता है। तो ये सबसे अच्छा काम करता है सपोर्ट पर, और ये सपोर्ट भी दो तरह के हो सकते हैं, एक तो आपका हॉरिजॉन्टल हो गया जो कि यहाँ पर बन रहा है, और दूसरा स्लैंटेड जिसे हम लोग ट्रेड लाइन कहते हैं। आप यहाँ पर यह भी नोटिस कर सकते हैं कि जो लास्ट वीक का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस वीक के कंपैरिजन में ज़्यादा है। That means कि इस रिवर्सल को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। तो एक कंसेप्ट आप हमेशा ध्यान में रखना जब भी आप वॉल्यूम और प्राइस को कंबाइन कर रहे हैं तो, कि अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेस में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये स्टॉक 1210 के अगर ऊपर जाता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है eleven thirty rupees on closing basis. हमारा फर्स्ट टारगेट है 1280 का, सेकेंड टारगेट है 1340 का एंड इसके बाद ये जो स्टॉक है अपने ऑल टाइम हाई की तरफ चला जाएगा। अब आइए डिस्कस करते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है mphasis का फ्रॉम IT sector. सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे और अगेन हम लोग एक यहाँ पर सिंपल सा जोन को क्रिएट करने जा रहे हैं।
और अभी सिर्फ और सिर्फ आपको इस जोन पर फोकस करना है कि प्राइस किस तरह से बिहेव करता है जब भी प्राइसेस के पास आता है। जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे प्राइस नीचे से ऊपर की तरफ आता है, breakout अपसाइड में काफ़ी अच्छा मूव, अगेन प्राइसेस को टच करता है, अपसाइड में काफ़ी अच्छा मूव, अगेन प्राइसेस को टच करता है, अपसाइड में काफ़ी अच्छा मूव, ब्रेकडाउन डाउन साइड में काफ़ी बेहतरीन मूव, प्राइसेस के पास आता है, अगेन इसको टच करता है, डाउन साइड में काफ़ी अच्छा मूव, प्राइसेस के पास आता है, breakout. अगर आप मेरी वीडियोस देखते हैं तो मैं आपको हमेशा बताता हूँ कि जो कैंडल breakout दे रहा है ना उसके हाई के ऊपर एंट्री बनाने की कोशिश करिए। और आप यहाँ पर नोटिस करेंगे कि इसका हाई ब्रेक नहीं हुआ था, तो ये एक फॉल्स breakout है, ठीक है। तो I hope कि आपको ये कंसेप्ट समझ में आ गया होगा कि जो कैंडल breakout दे रहा है ना हमेशा उसके हाई के ऊपर एंट्री बनाने की कोशिश करिए। ऐसे मल्टीपल केसेज है जहां पर प्राइस breakout दिया है और उसके बाद प्राइस जो है प्रीवियस हाई को ब्रेक नहीं किया, that means कि जो कैंडल breakout दिया उसके हाई को ब्रेक नहीं किया और वहीं से प्राइस गिर गया। मैक्सिमम लोग गलती यही करते हैं कि वो वेट नहीं करते कंफर्मेशन का, तो आपको वेट करना होगा। तो प्राइस यहाँ से नीचे जाता है, फिर से breakout एंड अपसाइड में काफ़ी अच्छा मूव, और प्राइस लास्ट वीक में हमें सेम जोन से एक रिवर्सल देखने को मिल रहा है, I mean to से सेम लेवल से एक रिवर्सल देखने को मिल रहा है। तो पहला रीजन इस स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का है वो है सपोर्ट से रिवर्सल। अगर आप बात करेंगे कैंडलस्टिक पैटर्न की और अगर आपने इन तीनों को अगर कंबाइन कर दिया तो इसने एक पैटर्न बना रखा है और इसे हम लोग कहते हैं मॉर्निंग स्टार। अगेन क्वेश्चन वही रहेगा कि ये जो मॉर्निंग स्टार जो पैटर्न है ये सबसे अच्छा काम कहाँ पर करता है, तो ये सबसे अच्छा काम करता है सपोर्ट पर। और सपोर्ट दो तरह के होते हैं, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया, एक हॉरिजॉन्टल और दूसरा स्लैंटेड। दूसरी चीज़ आप यहाँ पर ये भी नोटिस कर सकते हैं कि जो लास्ट वीक का जो वॉल्यूम है वो प्रीवियस वीक के कंपैरिजन में ज़्यादा है, that means कि इस रिवर्सल को वॉल्यूम भी सपोर्ट कर रहा है। बात करते हैं लेवल्स की, तो जैसा कि आप यहाँ पर नोटिस करें प्राइस जो है कंसिस्टेंटली इस जोन को और कह सकते हैं इस लेवल के पास आके एक यहाँ से डाउन साइड में हमें एक मूव देखने को मिलता है, तो हम लोग उसके हाई के ऊपर ही बाय करेंगे। हम लोग वेट करेंगे सेलर को ट्रैप होने का, जैसे ही सेलर ट्रैप होंगे हम लोग उसके ऊपर एक एंट्री बनाएंगे। तो अगर ये स्टॉक 3200 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है three thousand rupees on closing basis. हमारा फर्स्ट टारगेट है 3475 का, सेकंड टारगेट है इसका ऑल टाइम का है जो कि 3670 का। अब आइए डिस्कस करते हैं नेक्स्ट स्टॉक और ये है कैनरा बैंक का फ्रॉम पीएसयू सेक्टर। सबसे पहले रीजन और अगेन हम लोग एक जोन ही क्रिएट करेंगे और इसको क्या करेंगे, एक्सटेंड कर देंगे। तो चीज़ें आपको काफ़ी क्लियर दिखेंगी कि मैं क्या यहाँ पर डिस्कस करना चाह रहा हूँ, I mean to से क्या डिस्कस करना चाह रहा हूँ।
तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे, यहाँ पर प्राइस 2012 में इसके नीचे आता है, दैट इज हंड्रेड रुपीज़ का लेवल। अगेन प्राइस इसके पास आता है डाउन साइड में मूव, और 2012 के बाद ये ऑलमोस्ट जनवरी 24 लगभग 12 साल के बाद ये breakout देता है, दैट इज मल्टी ईयर का एक यहाँ पर breakout देता है। एंड उसके बाद प्राइस क्या है, कंसिस्टेंटली यहाँ पर एक सपोर्ट ले रहा है और सौ रुपये का एक राउंड नंबर भी है। तो इस स्टॉक को जो सिलेक्ट करने का जो रीजन है प्राइस एट सपोर्ट। और अगर आप बात करेंगे कैंडल की तो आपको पता चलेगा कि इसने kind of doji candlestick pattern बना रखा है। जैसा कि मैंने आपको हमेशा बताया कि जब भी प्राइस सपोर्ट पर हो तो आपको तीन तरह के कैंडलस्टिक पैटर्न पर ध्यान देना चाहिए। पहला हो गया डोजी और हैमर, दूसरा हो गया मॉर्निंग स्टार और थर्ड हो गया bullish engulfing, because this pattern work really well at support. और यहाँ पर इसने एक डोजी बना रखा है और हंड्रेड रुपीज़ का एक सपोर्ट भी है, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया था कि ये ट्वेल्व ईयर के बाद एक breakout दिया था। तो बात करते हैं लेवल्स की, कौन से लेवल पर हम लोग इसे बाई कर सकते हैं। रीजन सपोर्ट से रिवर्सल, दूसरा डोजी एट सपोर्ट जो कि एक रिवर्सल को दर्शाता है। तो अगर स्टॉक 113 के अगर ऊपर जाता है तो हमें अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। याद रखिएगा जब तक लेवल नहीं है तब तक ट्रेड लेने की कोशिश ना करें। हमारा स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस स्विंग लो जो कह रहा है hundred rupees on closing basis. हमारा फर्स्ट टारगेट है 125 का, सेकंड टारगेट है 130 का, थर्ड टारगेट है बस 143 का। अब आइए डिस्कस करते हैं इसका लास्ट स्टॉक और ये है मारुति का फ्रॉम ऑटो सेक्टर। और ये हमने लास्ट डे भी डिस्कस किया था और मैंने आपको बताया भी था कि ये जो 12,000 का जो लेवल है ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा है। अगर आपने मेरा लास्ट वीडियो देखा है तो आपको पता चल जाएगा। और अभी भी हम लोग उसी लेवल को फॉलो करेंगे तो आप यहाँ पर नोटिस करेंगे ये जो लेवल है 12,000 के आसपास का जो लेवल है एक काइंड ऑफ सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं प्राइस breakout देता है, इस लेवल को टच करता है, अपसाइड मूव, अगेन प्राइसेस के पास आता है, अपसाइड में काफ़ी अच्छा मूव, प्राइसेस के पास आता है, अगेन अपसाइड में काफ़ी अच्छा मूव। और अभी जो प्राइस है एग्जैक्टली सेम लेवल पर ट्रेड कर रहा है। So right now price is at support. और अगर यहाँ पर मार्केट जो है अभी निगेटिव है और ऑटो सेक्टर भी अभी निगेटिव है, तो यहाँ से प्राइस के नीचे जाने की जो प्रोबेबिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। लेकिन अगर मार्केट अगर रिवर्स करता है तो आपको low risk high reward trade हमेशा सपोर्ट पर ही मिलते हैं। तो यहाँ पर आपको एक अपसाइड में भी बड़ा ट्रेड मिल सकता है। तो जो लोग बाई करते हैं वो लोग वेट करेंगे 12,800 का, क्योंकि अगर उसके ऊपर अगर प्राइस जाता है तो आपको अपसाइड में काफ़ी अच्छा मूव देखने को मिलेगा। अगर बात करेंगे डाउन साइड की, तो अगर प्राइस 11,800 के अगर नीचे जाता है तो हमें एक अच्छी सेलिंग देखने को मिल सकती है। इस केस में हमारा स्टॉप लॉस होगा 12,500 का। हमारा फर्स्ट टारगेट है 11,400 का, सेकेंड टारगेट है 10,800 का एंड थर्ड टारगेट है हमारे पास 10,250 का। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.